मैं doctor Jagdish Prasad Meena, assistant professor EAFM आर्थिक प्रशासन एवं वित्तीय प्रबंध। मित्रों, बीकॉम पार्ट सेकंड का जो सेकंड पेपर है वित्तीय प्रबंध के तर्क, इसके अंतर्गत आज अध्ययन करेंगे scope of function of receivable management, प्राप्यों के प्रबंध का क्षेत्र अथवा कार्य। प्राप्यों का सृजन उधार माल बेचने के कारण होता है, अतः प्राप्यों का प्रबंध साख विभाग द्वारा किया जाता है। प्राप्यों के प्रबंध हेतु साख विभाग द्वारा सर्वप्रथम ये निश्चित किया जाता है कि किन किन ग्राहकों को उधार माल का विक्रय करना है तथा उधार माल की राशि का ग्राहकों की ऋण दे क्षमता के आधार पर निर्धारण किया जाता है। इसके अतिरिक्त ऋण की वसूली, प्राप्यों में निवेश को अनुकूलतम स्वर तक रखना आदि कार्य भी साख विभाग द्वारा किए जाते हैं। प्राप्यों के प्रबंध के अंतर्गत साख विभाग द्वारा संपादित निम्न कार्यों को सम्मिलित किया जाता है। पहला है साख नीति का निर्धारण एवं मूल्यांकन। सेकंड है संग्रहण प्रक्रिया का निर्धारण। थर्ड है साख आवेदकों का मूल्यांकन करना। फोर्थ है प्राप्यों का विश्लेषण एवं नियंत्रण। साख नीति का निर्धारण एवं मूल्यांकन, Formulation and evaluation of credit policy. प्राप्यों के कुशलतापूर्वक प्रबंध हेतु उपयुक्त साख नीति का निर्माण एवं पालन आधारभूत आवश्यकता है। साख नीति से तात्पर्य उन तत्वों के निर्धारण से है जो व्यापारिक साख की मात्रा को प्रभावित करते हैं। प्राप्यों में निवेश की मात्रा विभिन्न तत्वों पर निर्भर करती है। मुख्यतः दो तत्वों पर निर्भर करती है, तो उधार साख नीति, दूसरा कठोर साख नीति। उधार साख नीति के अंतर्गत ग्राहकों को उधार शर्तों पर माल का विक्रय किया जाता है। इसके विपरीत कठोर साख नीति के अंतर्गत ग्राहकों को पूरी जांच पड़ताल के पश्चात उनकी ऋण दे क्षमता के अनुसार कम साख अवधि पर माल का विक्रय किया जाता है। उधार साख नीति के कारण संस्था की उधार बिक्री की राशि बढ़ जाती है, जिससे लाभों की राशि में भी वृद्धि हो जाती है। जहां एक और उधार विक्रय के कारण लाभों की राशि में वृद्धि होती है, वहां भुगतान न मिलने से <clears throat> डूबत ऋणों की हानियों तथा उसकी दूसरी ओर संस्था की तरलता की समस्या का सामना करना पड़ता है। कठोर साख नीति के अंतर्गत संस्था को डूबत ऋण की हानि एवं तरलता की समस्या का सामना अपेक्षाकृत कम करना पड़ता है।
साख कसौटियाँ। साख कसौटियाँ ग्राहकों को ऋण उधार देने के कारण बेसिस ऑफ क्रेडिट को दर्शाती है तथा इससे ऋण की सुरक्षा का अनुमान भी लगाया जा सकता है। साख कसौटियाँ उधार होने पर संस्था में उधार माल की बिक्री बढ़ जाती है, जिससे संस्था के लाभ भी बढ़ जाते हैं। लेकिन इसके साथ ही अतिरिक्त प्राप्य विनियोजन के कारण प्रशासनिक लागतें, डूबत ऋण की हानि तथा विक्रय एवं वितरण व्यय भी बढ़ जाते हैं। उक्त लागतों को लाभ की राशि में से घटा देने पर अतिरिक्त विक्रय के कारण शुद्ध लाभ में वृद्धि या कमी की राशि को ज्ञात किया जा सकता है। अतः चालू या वर्तमान नीति में कितनी उदारता बरती जाए, इसके लिए अतिरिक्त उधार विक्रय से प्राप्त होने वाले अतिरिक्त लाभों की तुलना अतिरिक्त प्राप्यों में निवेश के कारण संभावित लाभों से करनी चाहिए। एक संस्था ग्राहकों के बारे में जानकारी आंतरिक एवं बाह्य दोनों स्रोतों से प्राप्त कर सकती है। आंतरिक स्रोतों के अंतर्गत संस्था द्वारा विकसित सूचना प्रणाली के साथ साथ ग्राहकों के साथ उसके पिछले अनुभव भी आ जाते हैं। बाह्य स्रोतों में व्यापार संघ एवं ऋण मूल्य निर्धारण संगठन सम्मिलित किए जाते हैं। अमेरिका में Dun and Bradstreet Incorporated तथा स्टैंडर्ड और पुअर्स कॉरपोरेशन ऐसे ही संगठन है। ये संगठन क्षेत्रानुसार महत्वपूर्ण व्यावसायिक उपक्रमों के बारे में जानकारी प्रदान करते हैं। हमारे देश में इस प्रकार का कोई संगठन अभी विकसित नहीं हो पाया है। एक संस्था संग्रहित ऋण सूचना को हानि की संभावना के आधार पर विभिन्न जोखिम वर्गों या <coughs> समूहों में बांट सकती है। इस वर्गीकरण के आधार पर यह संस्था ये निश्चित कर सकती है कि क्या उसे एक विशेष वर्ग के ग्राहकों को उधार देना चाहिए या नहीं। साख की शर्तें। साख की शर्तों में प्रमुखतः साख अवधि व नकद छूट का आकार एवं नीति का विश्लेषण किया जाता है। साख अवधि। साख अवधि के अंतर्गत साख अवधि का विस्तार तथा देय बट्टा दोनों सम्मिलित किए जाते हैं। ग्राहक साख अवधि का संबंध बट्टे से जोड़ते हैं। साधारणतः सा, साख अवधि बढ़ने पर विक्रय में वृद्धि होती है। अतः वित्तीय प्रबंधक को यहाँ संस्था की लाभदायकता व अतिरिक्त विक्रय में विनियोजन की लागत के मध्य सामंजस्य स्थापित करना होता है।
नकद छूट का आकार एवं नीति। संस्था द्वारा अपने उधार क्रेताओं को दी जाने वाली नकद छूट का आकार भी संस्था में लागत तथा विक्रय में विनियोग के आकार को महत्वपूर्ण रूप से प्रभावित करता है। वित्तीय प्रबंधक को यहाँ नकद छूट से प्राप्त होने वाले लाभ व तरलता में तुलना करनी होती है। नकद छूट से केवल तरलता ही नहीं बढ़ती है, किंतु डूबत ऋण में भी कमी होती है। अतः संस्था एक तरफ तरलता से होने वाले लाभ प्राप्त करती है तथा दूसरी तरफ डूबत ऋण में भी कमी के कारण विक्रय व वितरण लाभ प्राप्त कर सकती है। नकद छूट का प्रभाव औसत संग्रहण अवधि पर भी पड़ता है। औसत संग्रहण अवधि में कमी होने पर संस्था की साख में वृद्धि होती है। संग्रहण नीति, कलेक्शन पॉलिसी। संग्रहण प्रविधियों के माध्यम से संस्था की संग्रहण नीतियों का निर्धारण होता है। संग्रहण प्रविधियों के अंतर्गत ग्राहकों से संग्रहण, पत्र व्यवहार, दूरभाष पर वार्तालाप, व्यक्तिगत वार्तालाप तथा कानूनी कार्रवाई इत्यादि सम्मिलित है। साधारणतः संग्रहण पर किए गए व्यय व डूबत ऋण से होने वाली हानि में विपरीत संबंध पाया जाता है। संग्रहण पर जितना अधिक खर्चा होगा, डूबत ऋण से उतनी ही हानि कम होगी। यहाँ ये बता देना आवश्यक है कि संग्रहण व्यय तथा डूबत ऋण से हानि में रेखीय संबंध नहीं होते हैं। प्रारंभ में जैसे जैसे संग्रहण व्यय बढ़ता जाता है, डूबत ऋण हानि में उससे अधिक अनुपात में कमी होती है। लेकिन संग्रहण व्यय का एक बिंदु ऐसा आता है जिससे अधिक खर्च करने पर संस्था को कोई अतिरिक्त लाभ प्राप्त नहीं होता। इस बिंदु को संतुष्टि बिंदु के नाम से व्यक्त किया जाता है। वित्तीय प्रबंधक को संग्रहण व्यय तथा डूबत ऋण से होने वाली हानि के बीच सामंजस्य स्थापित करना होता है। विक्रय, औसत संग्रहण अवधि, डूबत ऋण व लाभों का साख नीति से संबंध। विक्रय विक्रय व साख नीति। साख नीति जितनी उधार होगी विक्रय उतना ही बढ़ेगा, लेकिन साख नीति जितनी सख्त होगी विक्रय उतना ही कम होगा।
औसत संग्रहण अवधि व साख नीति। उधार साख नीति एवं औसत संग्रहण अवधि में विपरीत संबंध है, अर्थात साख नीति जितनी उधार होगी संग्रहण अवधि उतनी ही बढ़ती जाएगी। साख नीति जितनी भी प्रतिबंधित होगी औसत औसत संग्रहण अवधि उतनी ही घटेगी। डूबत ऋण हानि व साख नीति। उधार साख नीति व डूबत ऋण हानि में धनात्मक संबंध है। साख नीति जितनी उदार होगी डूबत ऋण उतनी ही अधिक होंगे। साख नीति जितनी ही प्रतिबंधित होगी डूबत ऋण उतने ही कम होंगे। लाभ व साख नीति। प्रतिबंधित साख नीति के फलस्वरूप संस्था की विक्रय राशि में कमी होती है, लेकिन औसत संग्रहण अवधि व डूबत ऋण में कमी आती है। इस प्रकार विक्रय राशि में होने वाली कमी से जितनी लाभों में कमी आती है उससे अधिक वो बचत औसत संग्रहण अवधि व डूबत ऋण में कमी के कारण प्राप्त हो जाती है। इस प्रकार प्रारंभ में प्रतिबंधित साख नीति से संस्था के लाभ धीरे धीरे बढ़ते हैं, लेकिन एक सीमा के पश्चात विक्रय में कमी के कारण लाभ में होने वाली कमी डूबत ऋण व औसत संग्रहण अवधि के माध्यम से होने वाली <coughs> बचत से अधिक होती है, अतः लाभ गिरने चालू हो जाते हैं। अतः जहाँ लाभ सर्वाधिक हो उस बिंदु तक संस्था को साख नीति प्रतिबंधित नहीं करनी चाहिए। सेकंड है संग्रहण प्रक्रिया का निर्धारण। एक सुदृढ़ एवं व्यवस्थित संग्रहण नीति के लिए सुस्पष्ट संग्रहण प्रक्रिया का होना आवश्यक है। वॉन हॉर्न के अनुसार किसी संस्था की संपूर्ण संग्रहण नीति उसके द्वारा अपनाई गई संग्रहण प्रक्रियाओं के संयोजन से निर्धारित होती है। संग्रहण प्रक्रिया इस प्रकार की होनी चाहिए जिससे कि संग्रहण में समय एवं लागत दोनों कम लगे। संग्रहण प्रक्रिया में आवश्यकता से अधिक ढिलाई अथवा आवश्यकता से अधिक कठोरता दोनों ही व्यापार पर प्रतिकूल प्रभाव डालती है। अतः संग्रहण प्रक्रिया ऐसी होनी चाहिए जो बिक्री को बिना प्रतिकूल प्रभावित किए समय पर उधारी की राशि वसूल कर सकें तथा अशुद्ध ऋण से उत्पन्न होने को न्यूनतम कर सकें। एक संस्था उधार की वसूली नगद छूट का प्रलोभन देकर, तकाजे के पत्र लिखकर अथवा संग्रहण संस्थाओं के माध्यम से कम कर सकती है।
नगद छूट के प्रलोभन से कुछ देनदार तुरंत भुगतान करने को प्रेरित हो जाते हैं, लेकिन जिन देनदारों से देय तिथि निकल जाने पर भी भुगतान प्राप्त नहीं होता, उन्हें तकाजे के पत्र लिखे जाते हैं। कुछ ग्राहक बिना ध्यान आकर्षित करवाए समयानुसार भुगतान ही नहीं करते। ऐसे ग्राहक सामान्यतः एक पत्र लिखने पर ही भुगतान कर देते हैं। कुछ ग्राहक ऐसे भी होते हैं जो तकाजे के पत्र की ओर ध्यान ही नहीं देते। ऐसे ग्राहकों को दो या तीन तकाजे के पत्र भेजे जाने चाहिए। पहला पत्र विनम्र शब्दों में होना चाहिए तथा इस पत्र का जवाब न आने पर दूसरा पत्र भुगतान में देरी की ओर ध्यान आकर्षित करते हुए लिखा जाना चाहिए। इस प्रकार भी यदि कोई जवाब प्राप्त न हो तो संस्था कुछ कठोर शब्दों का प्रयोग करते हुए भुगतान के लिए पत्र लिखती है। इतने पर भी यदि पत्र का कोई जवाब नहीं आता है या भुगतान प्राप्त नहीं होता है तो संस्था को ग्राहक से टेलीफोन या प्रत्यक्ष रूप से बात करनी चाहिए। यदि इसकी भी ग्राहक पर कोई प्रतिक्रिया न हो तो संस्था द्वारा ग्राहक को कानूनी कार्रवाई की चेतावनी देनी चाहिए। इतना करने पर भी यदि भुगतान प्राप्त न हो तो संस्था ऐसे उधार खातों को संग्रहण संस्था को सुपुर्द कर सकती है। <coughs> संग्रहण संस्था फर्म की ओर से उधार राशि की वसूली करती है, जिसके लिए वह संस्था से कुछ शुल्क लेती है। यदि ऐसा करने पर भी भुगतान प्राप्त न हो तो संस्था को कानूनी कार्रवाई करनी चाहिए। कभी कभी कानूनी कार्रवाई इत्यादि के झंझटों से बचने के लिए संस्था भुगतान के निपटारे के लिए ग्राहक के साथ आपसी समझौता भी कर लेती है। संग्रहण की कौन सी कार्रवाई संस्था के हित में रहेगी, इसका निर्णय पिछले अनुभव के आधार पर किया जा सकता है। थर्ड, साख आवेदकों का मूल्यांकन करना। साख आवेदकों का मूल्यांकन व नियंत्रण करने के लिए ग्राहकों के विषय की व्यक्तिगत जानकारी प्राप्त कर उनका विश्लेषण करना आवश्यक है। साख आवेदक के मूल्यांकनों के लिए अग्र तीन पहलुओं का अध्ययन आवश्यक है। ग्राहकों के विषय में सूचना का संग्रहण, संग्रहित सूचना का विश्लेषण, विश्लेषण के आधार पर निर्णय। ग्राहकों के विषय में सूचना का संग्रहण। ग्राहकों की साख योग्यता के संबंध में विभिन्न स्रोतों से सूचनाएँ एकत्रित करनी होती है। किसी ग्राहक के विषय में कितनी मात्रा में सूचना एकत्रित की जाए, ये उपलब्ध समय व सूचना एकत्रीकरण की लागत पर निर्भर करेगी।
ग्राहक की साख योग्यता की जाँच के लिए आवश्यकता से अधिक समय लगा दिया तो बहुत संभव है कि ग्राहक उतने समय तक इंतज़ार करने की अपेक्षा अन्य किसी फर्म से संबंध स्थापित कर ले। इस प्रकार फर्म अनेक ग्राहक खोज सकती है। सभी प्रकार के ग्राहकों के संबंध में सूचना एकत्रित करने में पर्याप्त धनराशि व्यय नहीं कर देनी चाहिए। ग्राहक की साख संबंधी सूचना की जानकारी में अपेक्षित लाभ की तुलना में ही धन खर्च करना चाहिए। दूसरे शब्दों में साधारणतः ऋण डूबने से होने वाली संभाव्य हानि से अधिक व्यय सूचना एकत्रित करने में नहीं करना चाहिए। छोटे छोटे ग्राहकों के संबंध में जानकारी सरसरी तौर पर कर लेनी चाहिए। वित्तीय विवरण। वित्तीय विवरण ग्राहक को जानकारी प्राप्त करने के अच्छे साधन है। वित्तीय विवरणों से वित्तीय सूचना निहित होती है। फर्म ग्राहकों से पिछले कुछ वर्षों के वित्तीय विवरण प्राप्त करके उनके आधार पर वित्तीय सूचना एकत्रित कर सकती है। कुछ ग्राहक वित्तीय विवरण सहर्ष ही दे देते हैं, लेकिन कुछ ग्राहक ऐसे भी होते हैं जो वित्तीय विवरण देने में संकोच करते हैं। इस तथ्य से साख विभाग ये अनुमान लगा सकता है कि साधारणतः ऐसे ग्राहकों की आर्थिक स्थिति कमज़ोर होनी चाहिए। जहाँ तक संभव हो अंकित वित्तीय विवरण प्राप्त करने चाहिए। ऐसे ग्राहक जो मौसमी वस्तुओं में व्यवहार करते हों, उनके विषय में जहाँ तक हो सके उनकी अंतरिम रिपोर्ट भी प्राप्त कर लेनी चाहिए। साख मूल्यांकन संस्थाएँ। साख मूल्यांकन संस्थाएँ व्यापारिक प्रतिष्ठानों से संबंधित साख सूचनाएँ एकत्रित करती है। ग्राहक के संबंध में इन संस्थाओं में आवश्यक सूचना प्राप्त की जा सकती है। ये संस्थाएँ देश के प्रमुख प्रतिष्ठानों से संबंधित वित्तीय एवं प्रबंधकीय सूचनाओं को विभिन्न स्रोतों से एकत्रित कर उनका विश्लेषण करती है। इन संस्थानों द्वारा व्यापारिक प्रतिष्ठानों का विगत इतिहास, उनके प्रमुख प्रशासनिक अधिकारी, प्रतिष्ठान का मुख्य उद्देश्य, विक्रय व उत्पादन की प्रवृत्ति, व्यापार की प्रकृति एवं आकार, प्रतिष्ठान की वित्तीय स्थिति तथा प्रतिष्ठान का ऋण भुगतान से संबंधित आचरण के बारे में विस्तृत आंकड़े एकत्रित करती है। हमारे देश में अभी ऐसी संस्थाओं का पूर्ण रूप से विकास नहीं हो पाया है। अमेरिका में डन इन ब्रैडस्ट्रीट एक महत्वपूर्ण साख मूल्यांकन संस्था है। बाजार प्रतिवेदन प्रमुख उद्योगों में लगे संस्थानों के संबंध में विभिन्न व्यापारिक पत्र पत्रिकाओं प्रतिवेदन छापते हैं। ये प्रतिवेदन संस्था के व्यापार में स्थान बताते हैं तथा दूसरी तरफ़ संस्था की आर्थिक स्थिति के बारे में जानकारी देते हैं। ये प्रतिवेदन पत्र पत्रिकाओं द्वारा अनियमित तौर पर छापे जाते हैं। ये हो सकता है कि इन पत्र पत्रिकाओं में छपे तथ्य संस्था के लिए भ्रामक सिद्ध हो, क्योंकि कई बार ये पत्र पत्रिकाएँ केवल अच्छी स्थिति बता देते हैं, लेकिन कमजोरियों को नहीं बताते हैं। बैंकों से सूचना प्राप्त करना। बैंकों से ग्राहकों के संबंध में महत्वपूर्ण सूचना प्राप्त की जाती है। कुछ बैंकों में साख विभाग अलग से होता है, जो समय समय पर ग्राहकों के संबंध में साख निरीक्षण करते हैं। बैंक से ग्राहक को औसत शेष, ग्राहकों को दिया गया ऋण, ग्राहकों को विषय में अनुभव व वित्तीय सूचनाएँ प्राप्त की जा सकती है। बैंक साधारणतः।